इस वक्त मेरे सामने बैठी हैं सिनी शेट्टी, जिन्होंने फेमिना मिस इंडिया 2022 का खिताब जीता है। सिर पर आप ताज देख सकते हैं और उनके चेहरे पर कितनी बड़ी सी मुस, मुस्कान है वो भी आप देख सकते हैं। सिनी, बहुत बहुत स्वागत है एबीपी न्यूज़ में और हमारी तरफ से बहुत बहुत बधाई भी आपको। सिर पर ये जो ताज सजा है मिस इंडिया का, कैसा महसूस कर रही हैं? और जब पहली बार अनाउंसमेंट हुई कि आपने ये खिताब जीता है स्टेज पर, जब ये अनाउंसमेंट हुई तो क्या फीलिंग्स थी आपकी?
अम, जब नाम लिया था स्टेज पे तब uh, मैं इतना भगवान से प्रेयर कर रही थी कि मुझे तो सुना ही नहीं दिया था बट मेरे बाजू में अ, मेघालय की फाइनलिस्ट और अ, तेलंगाना की फाइनलिस्ट थी। जब उन्होंने खींचा मुझे तब एक रियलाइजेशन स्ट्राइक हुआ कि Miss India 2022 Femina Miss India 2022 मैं थी कर्नाटका से।
हाँ। हम्म।
तो वो शॉक अटर शॉक आता है ना जब कुछ समझ नहीं आता क्या हो रहा है। बट वो आगे जब मैं बढ़ गई थी, आगे स्टेज पे जा रही थी, तब मैंने अपने मॉम डैड को देखा, ऐसे स्लाइट नज़र से मुझे वो दिखे।
अच्छा।
जो एक्साइटमेंट से चेयर से उठे हैं वो तो वो कंटेंट और हैप्पीनेस आ गया ना, वो झल झलक में मुझे ऐसा प्राउड फीलिंग आया जो बस।
हाँ, हाँ, हाँ। आपने कहा कि आप बहुत शॉक्ड हो गई थी, बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट नहीं थी कि आ, आ, जो फाइनलिस्ट में से आपका ही नाम लिया जाएगा, आपका नाम आपका नाम अनाउंस किया जाएगा बतौर भी, बहुत कॉन्फिडेंट नहीं थी जैसे कि आपने बताया, बहुत शॉक्ड हो गई थी आप सुन के।
नहीं, कॉन्फिडेंस की बात नहीं है, बट uh, जो थर्टी थर्टी फाइनलिस्ट थे स्टेट के, हर अपनी ही वे में यूनिक थे वो सब। किसी की पर्सनालिटी चार्मिंग है तो किसी का कम्युनिकेशन स्किल एकदम ऑन टॉप है, किसी की डायरेक्शन लाइफ में अच्छी है, तो हर एक लाइफ हर एक कंटेस्टेंट अपनी ही तरह में यूनिक थी।
हाँ।
तो everyone was worthy of the crown, इसीलिए वो यहाँ पर थर्टी फाइनलिस्ट थे। तो क्राउन किसी का भी हो सकता था, बट एफर्ट्स मैटर कर रहे थे, तो मेरे और एफर्ट्स ने यूनिफाई किया और क्राउन मेरे सर पे आज।
तीन हजार लोगों ने, तीन हजार लड़कियों ने ऑडिशन दिया था मिस फेमिना मिस इंडिया 2022 के लिए, और उसमें से अ, फिर 30 फाइनलिस्ट चुने गए और फिर 10 लोगों को चुना गया और फिर 5 लोगों को चुना गया और फिर 3 लोगों में से आपका नाम अनाउंस किया गया। बहुत बड़ी बात है 3000 लोगों में से अ, अ, विनर बनना। किस तरह की आपने तैयारी की अ, अ, मिस इंडिया बनने के लिए? क्या कुछ आपको करना पड़ा, कितना खुद पे ध्यान देना पड़ा और कैसे आपकी जो दिनचर्या है, डेली रूटीन जो है, वो कैसे बदल गया?
सो बेसिकली व्हेन जब पैजेंट्स की बात करते हैं हम, ब्यूटी पैजेंट्स की, वो uh, आप, आपके चाल भाव ढाल सब कुछ बदल देते हैं। एक ब्यूटी क्वीन जब चलती है उनका एक ऑरा होता है, उनको एक सही तरह से एवरी डे प्रेजेंटेबल बनना पड़ता है।
हाँ। हाँ।
वो सुबह उठती है, वो एक अपने आप को एक स्टैंडर्डाइज एक एक स्टैंडर्डाइज ब्यूटी बनाती है कि जिनसे वो पूरी वर्ल्ड को इंस्पायर करे। तो चाहे वॉक सेशंस हो, चाहे मेरे टैलेंट सेशंस हो, ग्रूमिंग सेशंस हो, तो मुझे एक इंटेंसिव मंथ कोर्स में मैंने अप्लाई किया था और मैंने थोड़ा उधर सीखा क्या होता है।
और एक मेरा एक वो रिलेटेबल पॉइंट आया जब कि मुझे अपने ट्रू सेल्फ को कैसे प्रेजेंट करना है दुनिया के सामने कि लोग मुझे समझे और लोग मेरे से इंस्पायर हो, वो मैंने सीखा है वो एक महीने में।
हम्म।
तो वो ट्रांसफॉर्मेशन था मेरा।
और सबसे मुश्किल क्या था जब आप इसकी तैयारी कर रही थी, जब आपने डिसाइड किया कि इस कॉन्टेस्ट में हिस्सा लेना है, सबसे डिफ़िकल्ट मोमेंट क्या था? क्योंकि डेली रूटीन चेंज हो जाना अपने आप में बहुत बड़ी बात होती है, तरह तरह की ट्रेनिंग लेनी पड़ती है, इसके बारे में बताइए।
सो बिफोर जब पहले मैं ये पैजेंट में आ रही थी, उसके पहले मेरा एक जॉब था। मैं एक youth marketing organisation Viral Fission में एक प्रोडक्ट एग्जीक्यूटिव का काम करती थी।
हम्म। हम्म।
तो uh, नहीं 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 छोड़ी है।
अभी भी वो नौकरी आपने छोड़ी नहीं आप? हाँ।
uh, तो मैं बहुत रिस्पॉन्सिबल हूँ एज वो वर्क ओसीडी बोलते हैं ना, वो बहुत मुझे होता है।
हम्म,
तो मैंने uh, वो यूनिफाई करने के लिए कि प्रोफेशनल और पैजेंट लाइफ को कैसे मैं बैलेंस करूँ ताकि मैं क्राउन भी हासिल कर पाऊँ और मेरा वर्क लाइफ भी कोई बैलेंस ख़राब ना हो।
हम्म।
तो उसको यूनिफाई करने में थोड़ा चैलेंजेस हुआ, जैसे पूरा पूरे दिन में हम पैजेंट की तैयारी करते थे और रात को आके मुझे थोड़ा थोड़ा वो बचा कुचा काम करना पड़ता था। तो
कंपनी ने आपको सपोर्ट किया जब आपने बताया कि आप पैजेंट में हिस्सा लेने वाली हैं?
मेरा Viral Fission as a company और उनके जो हेड्स हैं वो इतने सपोर्टिव है और आई मैं उनको लुक अप टू करती हूँ as mentors because when I told them कि you know मेरा ये ड्रीम है कि मेरे को मिस इंडिया से ऑफर आया है, क्या मैं जा सकती हूँ? कोई कंपनी थ्री मंथ नोटिस के पहले आपको ऑफ नहीं देता या कोई आपको इतने बड़े पीरियड में जाने नहीं देता।
हम्म।
जब उन्होंने सुना, they they gave they were like देखो जो हम पूरा सपोर्ट कर रहे तुझे।
कितनी दिन की छुट्टी लेनी पड़ी आपको?
हाँ हाँ चालीस दिन की छुट्टी लेनी पड़ी थी मुझे, बट उन्होंने बोला कोई बात नहीं, चलेगा, तू अपना ड्रीम पूरा कर।
अच्छा।
और मेरी कंपनी और मेरे बॉसेस का one point that is highlighted, जो मुझे वो उभर के मुझे जो सीखना है, मैंने उनसे सीखा है कि वो अपने बारे में बाद में सोचते हैं, वो अपनी एम्प्लॉय के बारे में, अपनी कंपनी के बारे में बा, बाद में सोचते हैं, वो अपनी एम्प्लॉयज़ के सेटिस्फैक्शन को पहले सोचते हैं, उनकी नीड्स को पहले डालते हैं, एंड दे थिंक अबाउट कि उनका लाइफ कैसे आगे जाएगा।
हम्म।
वो उनके बारे में, उनके कंपनी के बारे में पहले बाद में सोच के अपने एम्प्लॉय की ग्रोथ के ऊपर जाते हैं। वो मैंने बहुत सीखा है उनसे।
सिनी, आ, क्या ये सच है कि जब आप 11th स्टैंडर्ड में थी तब आपको किसी ने रियलाइज करवाया, किसी ने आपको प्रेरित किया कि आ, आपको किसी ब्यूटी कॉन्टेस्ट में हिस्सा लेना चाहिए? उससे पहले आपने अपनी तरफ से ऐसी कोशिश नहीं की, हालांकि आपके मन में बचपन से रहा है ये कि आपको इंटरेस्ट रहा है ब्यूटी पैजेंट्स में, लेकिन 11th स्टैंडर्ड में किसी ने ये ये क्या सच है? वो कौन थी जिसने आपको ये रियलाइज़ कराया?
ब्यूटी पैजेंट का तो नहीं बट uh, मैं कॉलेज में मेरे दो तीन फ्रेंड्स थे और उनके म्यूचुअल्स में से एक मॉडलिंग एजेंसी की ओनर थी। उन्होंने uh, वो आई थी मेरे को स्काउट करने तो उन्होंने मुझे कहा था कि आपके पास फेस है आपके पास हाइट है आपके पास पर्सनैलिटी है तो आपको मॉडलिंग करना चाहिए। और वो एक कॉन्वर्सेशन हुआ था कॉल पे तो मैं हंस मैं, मुझे हंसना आया क्योंकि मैंने कभी अपने आप को कैमरा के सामने नहीं सोचा था। मैं हमेशा अपनी पढ़ाई में रहती थी अपने डांस में रहती थी।
अच्छा।
डांस तो मेरा हैप्पी पैशन था तो मैं डांस में रहती थी। तो मैंने ज़्यादा रिएक्ट नहीं किया उसमें, मुझे सिर्फ हंसना आया। बट घर जाके जब मैं मिरर के सामने खड़ी हुई तो मैं सोची मैंने क्यों मैं क्यों हंसी उस पर, क्या रीज़न था कि मुझे हंसना आया अपने पर्सनैलिटी पे। तो मैंने उन्हें कॉल बैक किया कि मुझे इंटरेस्ट है, मुझे करना है।
हम्म।
तो मैंने उनको, आकांक्षा खुराना नाम है उनका, वो पर्पल थॉट्स की ये मॉडलिंग एजेंसी चलाती है। तो वही एक पैशन सा ड्राइव हुआ मेरे में कि मैं जिस बात को सोचती हूँ कि मैं नहीं कर पाती हूँ, वो क्यों नहीं कर पाती, वो क्यूरियोसिटी हो गई।
हम्म।
और आगे करते करते मैंने आई मैंने अपने आप को चार कॉर्नर्स ऑफ द बॉक्स में डाल दिए कि मुझे सब ट्राई करना है, जो मेरे लिए वर्कआउट होगा वो वर्कआउट होगा।
जी। अ, मैं आपसे ये भी अ, जानना चाहूँगा कि अ, जब इस तरह की तैयारी कोई करता है ब्यूटी पैजेंट के लिए, तो एक नर्वसनेस भी होती है कि हम स्टेज पे जाएंगे और फ- खासकर फिनाले के दौरान, और जो सेलेब जज होते हैं वो तरह तरह के सवाल पूछते हैं। जब वो सवाल पूछ रहे थे, किसी तरह की नर्वसनेस थी आ, या कहीं ये था कि मैं सही जवाब अगर नहीं दे पाई, इम्प्रेस नहीं कर पाई, इम्प्रेस करना सबसे बड़ी चीज़ होती है, क्या ये सब चल रहा था आपके मन में?
um, मेरे लिए क्वेश्चन आंसर राउंड जब चालू था, मुझे मेरी मेंटोर ने एक चीज़ बोला था, बी ट्रू टू योरसेल्फ, जो अपने दिल की बात है ना वो बोलना। तुम जितना आंसर को फ्रेम करने जाओगे वो वो बराबर डिलीवरी नहीं हो पाएगी, बट तुम अगर मन की बात जब बोलती हो तो वो तुम्हारे दिल से निकलता है, तो उसमें एक अलग एक्सप्रेशन होता है, एक अलग अंदाज़ होता है। तो मैंने अपना क्लियर कर लिया था माइंड कि जो निकलेगा वो दिल की आवाज़ बाहर आएगी मेरी। तो नर्वसनेस था स्टेज पे जाने से पहले, थोड़ी तो हम नर्वस होते हैं, कोल्ड ये थोड़ा तो हमें ये होता है कि थोड़ी you know fumble ना हो जाए कोई वर्ड्स, बट दिल से जब आवाज़
हम्म। हाँ। क्या सवाल पूछा गया था और क्या जवाब दिया आपने फा, फाइनल राउंड में?
uh, मुझे मुझे सवाल पूछा गया था कि क्या आपको लगता है अबॉर्शन का the right to abortion is a valid policy.
हम्म।
तो मेरे हिसाब
अमेरिका में हा, हाल ही में इसको लेकर बहुत बवाल हुआ है।
मैंने सिमिलरली स्टार्ट अपना सेंटेंस किया था कि अमेरिका में हाल ही में यहाँ पर अबॉर्शन आधे से ज़्यादा स्टेट्स ऑफ यूएस में बैंड है। Um, I was heart broken मुझे एकदम गुस्सा आया ये न्यूज़ सुन के, जैसे कि बाकी महिलाओं को हुआ था इस, इस दुनिया में।
हम्म।
एक लड़की का अ, वो लड़की फ्री नहीं होती अगर उसके अपने बॉडी में क्या कर सकती है उसका हक नहीं है उसको।
हम्म।
और अबॉर्शन एक काफ़ी सेंसिटिव मैटर होता है एक वुमेन एक वुमेन को लेके। उसका एकदम सेंसिटिव है because it's her own child वो उसका खुद का बच्चा है।
हम्म।
अगर वो ये डिसीजन ले रही है, अगर वो सेफ और लीगल अबॉर्शन प्रैक्टिस कर रही है विद विद नो फोर्स और कोई उसे उसको यो पुश नहीं कर रहा है इसके लिए, that means that she has the right to do whatever with the body.
हम्म। और लड़कियों की जो बॉडी है उनका हक उन्हीं उन्हीं को वो हक मिलना चाहिए। पूरी दुनिया में इसे लेके चर्चा हो रही है। मैं अपने दर्शकों को बता दूं कि सिनी जो है चार साल की उम्र से डांस प्रैक्टिस कर रही हैं और चौदह साल की उम्र में उन्होंने भरतनाट्यम सीख लिया था। ये खास बात है इनकी। और डांस वीडियोस काफ़ी सोशल मीडिया पे इनके वायरल होते रहते हैं, काफ़ी वीडियोस डालती रहती हैं। इस पैशन के बारे में बताइए, भरतनाट्यम के बारे में।
तो uh, मेरे हिसाब से भरतनाट्यम एज अ डांस तुम सीखना कभी बंद कर ही नहीं सकते। तुम जितना करो उतना कम होता है, बिकॉज डांस एक मेरे लिए हैप्पी प्लेस है। uh, मैं जब भी डांस करती हूँ, एक चाहे मेरा कोई बुरा दिन चल रहा हो, मैं घर जाती हूँ, मैं अपना रूम बंद कर देती हूँ, गाना तेज़ चलाती हूँ और मैं अपना हार्ट आउट डांस करती हूँ और मेरा मूड एकदम, वो मेरे लिए मेडिटेशन है बेसिकली। मैं चार साल की थी जब मैं डांस करना चालू कर, मैंने चालू शुरू किया था। चौदह साल की उम्र में मैंने अरंगेत्रम किया था भरतनाट्यम में। एंड आफ्टर उसके बाद मैं अलग अलग डिफरेंट
अरंग अरंगनेत्रम क्या होता है अगर आप हमारे दर्शकों को बताएं?
अरंगेत्रम बेसिकली हम जितना भी सीखे हैं अपने ये ड्यूरेशन में, अपने लर्निंग पीरियड में, उसका पोर्ट्रेयल होता है to the audience, to the to the god for you know giving us the concentration, वो देने के लिए, एक पावर देने के लिए कि हम डांस एफर्टलेसली करें and to show gratitude to the mother earth. हम भूमि देवी बोलते हैं, हम भूमि देवी पे डांस करते हैं, हम उसका ग्रैटिट्यूड दिखाने के लिए एक छोटा सा डांस परफॉर्मेंस होता है जो तीन घंटा चलता है।
अच्छा, मैं आपसे ये भी पूछना चाहूँगा कि अ, मिस इंडिया जीतने के बाद अब मिस वर्ल्ड में आप जाएंगी, वहाँ पर अ, जीतने की कोशिश करेंगी, वो बहुत प्राउड मोमेंट होगा। लेकिन अगर हम पिछले कई सालों की अगर बात करें तो जूही चावला से लेकर प्रियंका चोपड़ा, लारा दत्ता, ऐश्वर्या राय, सुष्मिता सेन, दिया मिर्ज़ा, तमाम ब्यूटी क्वींस रही हैं, युक्ता मुखी, डायना हेडन, किस अ, किस ब्यूटी क्वीन ने आपको बहुत इंस्पायर किया है? किसे आप लुक अप टू करती थी और किसे आप अ, बहुत मानती थी और जिससे आपने प्रेरणा पाई, कुछ बताएंगे इसके बारे में?
Um, या तो मैं तो बोलूँ मैं कहूँ तो सारी ब्यूटी क्वींस अपनी अपना उनका एक उनमें ही एक इंडिविजुअलिटी थी, उनकी एक यूनिक पर्सनालिटी थी बट समथिंग इंस्पायर होते तो किसी से वो जो रेजोनेशन आता था मेरा, रेजोनेट करती थी, तो वो थी प्रियंका चोपड़ा।
लेकिन ऐसा होता है हम कभी-कभी किसी से इंस्पायर्ड होते हैं। हम्म।
उनमें काम करने का जज्बा था।
हम्म।
आती वो अब एक ये नहीं है, बॉल एक बैकग्राउंड से नहीं आती है, बॉलीवुड बैकग्राउंड से नहीं आती है, बट वो जो स्टेज बट उनका जो स्टेज प्रेजेंस होता था, उनकी जो पर्सनालिटी होती थी, वो एक फैक्टर होता था कि अगर वो रूम में आती तो सब मुड़ के उनको देखते थे।
बरेली से उनका ताल्लुक था। हाँ।
वो एक उनमें एक ऑरा था, वो एक जज्बा था और काम करने की, उनमें आगे बढ़ने की, जैसे मिस इंडिया ख़त्म हुआ, फिर बॉलीवुड में एंट्री, फिर हॉलीवुड में एंट्री, उन्होंने जो स्टेप बाय स्टेप एक प्रोसेस लिया है और अपना प्रेजेंस बनाया है, चाहे वो कोई भी इंडस्ट्री हो, एक ग्लोबल प्रेजेंस बनाया और उन्होंने वो डोमिनेट किया है।
हाँ। और और एक ग्लोबल प्रेजेंस बनाया।
उन्होंने अपना बताया है कि I I have the zeal to work.
तो क्या तो क्या आप प्रियंका चोपड़ा की राह पर चलना चाहेंगी? अ, अगर मैं ये सवाल करूं आपसे, क्या आपका अगला कदम भी बॉलीवुड हो सकता है?
मैं उनकी उनको मैं उनको आइडल ये आइडलाइज करती हूँ। I really like her as a person and I would really would love to take उनसे मैं सीख लेना चाहूँगी, बट मेरा पाथ और एक जर्नी मेरा ही ऑन ओन ड्रॉन होगा।
हाँ। हम्म।
uh, अगर मुझे एक मेरी एक बिलीफ है कि if I get an opportunity, मैं उसको ग्रैब करने की कोशिश करूँगी। कोई भी अपॉर्चुनिटी होगी, कोई भी चांस होगा, अगर मुझे लगता है वो मेरे लिए सही है तो मैं ग्रैब कर लूँगी।
हम्म। अभी ऐसा कोई ख्याल नहीं है बॉलीवुड का?
चाहे अगर मुझे कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी मिले कि मैं अपना ब्रांड वैल्यू और अपना नेम बढ़ा सकती हूँ, तो शायद मैं हाँ बोल दूँ।
हम्म। अच्छा, तो मौका आएगा तो जैसा फ्लो होगा उस हिसाब से आप, अ, जो फ्लो होता है उसके हिसाब से आप आगा, आगे बढ़ना चाहेंगी।
आगे
मैं आपसे ये भी जानना चाहूँगा, आपके फेवरेट बॉलीवुड एक्टर और एक्ट्रेसेस कौन हैं? क्या हिंदी फिल्में आप देखती हैं? अ, चूंकि आप बैंगलोर, मैंगलोर से बिलोंग करती हैं, तो क्या आप हिंदी फिल्में देखती हैं और बॉलीवुड आपको इंटरेस्ट करता है? कौन-कौन से लोग फेवरेट हैं आपके?
जैसे मैंने कहा मैं डांसर हूँ, तो मुझे बचपन से ही बॉलीवुड सॉन्ग्स, बॉलीवुड मूवीज़ एकदम अट्रैक्ट करती थी। मैं उन्हें देख के कॉपी करती थी उन्हें। बट आज अगर आज के ज़माने में मुझे पूछे तो एक्ट्रेसेस लाइक दीपिका पादुकोण, आलिया भट्ट, ये मुझे थोड़े you know as an iconic characters लगते हैं because they have revolution revolutionise the Bollywood industry. Basically आज के ज़माने में main lead in a movie काम करना, ये उन्होंने पूरा एक बॉलीवुड को एक नया ट्विस्ट दे दिया है, उन्होंने एक नया हिस्ट्री बनाया है।
हम्म।
तो सो द फैक्ट दैट वो बॉलीवुड में अपना प्लेस रख रही है, वो मेन लीड लेके आ रही है, जबकि हमने देखा है पुराने ज़माने में मेन लीड ज़्यादा होते थे और सपोर्टिंग रोल्स वुमेन को करने पड़ते थे, बट these guys have
हम्म। अब, अब, अब वुमेन सेंट्रिक फिल्में काफ़ी बन रही हैं और जो अभिनेत्रियों का आपने नाम लिया वो बहुत वुमेन सेंट्रिक काम कर रहे हैं।
exact
इस तरह के किरदार भी आप करना चाहेंगे अगर आपको मिले?
ज़रूर, ज़रूर।
फेवरेट बॉलीवुड फ़िल्में कौन सी रही हैं? मतलब बचपन से कौन सी फ़िल्में देखकर आप बड़ी हुई हैं? कौन सा सबसे अच्छा लगता है? कौन सी फ़िल्म सबसे अच्छी लगती है आपको?
मेरे लिए तो सारी जैसे ये जवानी है दीवानी है मूवी, क्योंकि वो एक उसमें हमारे में टीनेजर का जज्बा होता है ना कि मैं दौड़ना चाहता हूँ, मैं उड़ना चाहता हूँ, वो वो सारी डायलॉग्स हमारे दिमाग में प्रिंट हो जाती है।
हाँ।
तो ऐसे सारी मूवीज़ तो बहुत पसंद है मुझे।
और अगर अगर आपको पहली फ़िल्म मिली सपोज़ एक हाइपोथेटिकल क्वेश्चन तो कौन सा हीरो होना चाहिए? आप चाहेंगे कौन सा हीरो उस फ़िल्म में हो? सबसे फेवरेट हीरो आपने हीरोइंस की तो बात कर ली किसके साथ सबसे पहले काम करना चाहेंगी?
शाहरुख खान,
शाहरुख खान।
बिकॉज़ है वो आइकॉनिक है वो मूवी, वो मूवीज़ में उन्होंने एक प्रिंट बनाया है, वो आगे मैं देखती हूँ उनको, मैं बड़ी हुई हूँ देखे, कभी मैंने ऐसी मूवीज़ देखे जैसे कल हो ना हो, जब जब हम शाहरुख खान को देखते थे हम उनको एकदम उनको एक पेडेस्टल पे रखते थे कि हाँ यही है जो बॉलीवुड मूवी इंडस्ट्री को आगे लेके जा रहे हैं, तो डेफिनेटली शाहरुख।
शाहरुख खान का एक फेवरेट डायलॉग इस वक्त याद है आपको किसी फ़िल्म का? बोल बोल के दिखाना चाहेंगे।
बड़ी बड़ी शहरों में ऐसी छोटी छोटी बातें होती रहती हैं।
चलिए एबीपी न्यूज़ से खास बातचीत करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया और जल्द ही आप वर्ल्ड पेजेंट में हिस्सा लेने वाली हैं। हम चाहेंगे कि आप वो खिताब भी जीत कर आएँ और भारत का नाम रोशन करें। मिस वर्ल्ड भी बने आप। हमसे बातचीत करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you, thank you so much, thank you.